हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल be vocab banker में। गाइस, आज जो मैं वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही अच्छी है, बहुत कुछ इसमें आपको सीखने को मिलेगा। ठीक है, इसका जो टाइटल है वो है my ambition in life. My means मेरी, एम्बिशन होता है महत्वाकांक्षा, इन मीन्स में, लाइफ मीन्स जीवन। ठीक है, तो टाइटल क्या बनेगा इसका, जीवन में मेरी महत्वाकांक्षा। चलिए इसका स्टार्ट करते हैं। इसकी वर्ड टू वर्ड हिंदी में यहाँ पर आपके लिए लिखती जाऊंगी ताकि आपके लिए पढ़ना और समझना बहुत ही आसान हो जाए। ठीक है, और आप अच्छे से इंग्लिश को सीख पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Ambitions are a necessary thought. Ambitions क्या होता है? महत्वाकांक्षा, महत्वाकांक्षा। ठीक है, आर मीन्स है, एक, ठीक है, नेसेसरी होता है आवश्यक, थॉट मीन्स विचार। ठीक है, क्या है जो महत्वाकांक्षा है, एक आवश्यक विचार है। ठीक है, everybody has some or other ambitions in their life. Everybody means हर किसी का, हर किसी का, हैज मीन्स होता है, है, हर किसी के पास है, हैज मीन्स होना, पास होना। ठीक है, हर किसी के पास है। सम और अदर मीन्स कोई ना कोई, कोई ना कोई। ठीक है, सम और अदर, इन सबका मीनिंग है कोई ना कोई। एम्बिशन मीन्स महत्वाकांक्षा है, in their life, in means में, देयर मीन्स अपनी, उनकी अपनी जीवन में। समझते हैं इसको। Everybody has some or other, some or other means कोई ना कोई। एम्बिशन इन देयर लाइफ, हर किसी की अपने जीवन में कोई ना कोई महत्वाकांक्षा है। ठीक है, हैज मीन्स मतलब होना, ठीक है, पास होना, हैज मीन्स पास होना। विदाउट एम्बिशन, विदाउट मीन्स बिना, ठीक है, एम्बिशियस मीन्स महत्वाकांक्षा, बिना महत्वाकांक्षा के life seems to be without any motive. Life जो जीवन है लगता है, ठीक है, सीम्स है ना, क्या है, प्रेजेंट इनडेफिनेट का टेंस है। ठीक है, life seems to be without means बिना किसी, एनी मोटिव, बिना किसी, मोटिव क्या होता है, लक्ष्य। ठीक है, बिना किसी मोटिव के। Without ambition life seems to be without any motive, कि बिना, बिना महत्वाकांक्षा के जीवन बिना किसी लक्ष्य के लगता है। ठीक है, ambition gives us the energy. Ambition होता क्या है? एम्बिशन होता है कि लाइक जैसे हम छोटे होते हैं और हम सोचते हैं कि हमें बड़े होकर क्या बनना है, हमारी क्या महत्वाकांक्षा है, क्या हमारी इच्छा है। कुछ बच्चे कहते हैं कि मैं टीचर बनूंगी, कुछ कहते हैं मैं डॉक्टर बनूंगी, कुछ कहते हैं मैं लॉयर बनूंगी, तो उसको बोलते हैं महत्वाकांक्षा, एम्बिशन।
एम्बिशन गिव्स अस, ठीक है, महत्वाकांक्षा देता है हमें, ठीक है, गिव्स लगा है, ता है, ते है, ते है, इसका सेंस बैठेगा। गिव मीन्स देता है, ठीक है, गिव मीन्स देना, तो एस लगा है तो इसका जो सेंस आएगा ता है, ती है, ते है के रूप में, ठीक है। महत्वाकांक्षा हमें, हमें, अस मीन्स हमें देता है, एनर्जी मीन्स शक्ति, टू अचीव प्राप्त करने की, प्राप्त करने की, आर गोल हमारा लक्ष्य, हमारा लक्ष्य प्राप्त करने की हमें शक्ति देता है, ठीक है। There can be many obstacles and hindrance in getting our objectives to be fulfilled, ठीक है। देयर आर कि बहुत सारी हैं, वहाँ है, हो सकती हैं, ठीक है। देयर आर मेनी बहुत सारी, बहुत हो सकती हैं, कैन बी है तो मीन्स हो सकता है, हो सकती हैं, इस तरह से सकती हैं। मेनी मीन्स बहुत, ठीक है, बहुत हो सकती हैं, क्या हो सकती हैं, ऑब्स्टेकल मीन्स क्या होती हैं, बाधाएं, रुकावटें, बाधाएं, ठीक है, और हिंड्रेंस क्या होता है, रुकावटें, ठीक है। दोनों का मीनिंग सेम ही है, दोनों क्या है, सिनोनिम है। ऑब्स्टेकल और हिंड्रेंस एक ही मीनिंग है, बाधाएं या फिर रुकावटें, ठीक है। हो सकती हैं इन गेटिंग पाने में, आर ऑब्जेक्टिव हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होता है, ठीक है, लक्ष्य, उद्देश्य, हमारा उद्देश्य पाने में क्या हो सकती हैं, बहुत सारी बाधाएं और रुकावटें हो सकती हैं। कैन बी टू फुलफिल, इन्हें पूरा करने के लिए, इन्हें पूरा होने में, ठीक है। देखिए इसको समझते हैं। Ambition gives us energy to achieve our goal, महत्वाकांक्षा हमें देता है शक्ति अपना लक्ष्य प्राप्त करने की, ठीक है। बहुत सारी बाधाएं और रुकावटें हो सकती हैं इसे पाने में, इसे पाने में हमारा उद्देश्य, हमारे उद्देश्य को पूरा करने में बहुत सारी बाधाएं और रुकावटें हो सकती हैं, ठीक है। But if we have a clear ambition then it is not difficult from, ठीक है, यहाँ से डॉट है। बट इफ वी हैव, लेकिन यदि वी हैव हमारे पास, ठीक है, we have a clear means साफ, ठीक है, क्लियर क्या होता है, साफ, उचित दृष्टिकोण, स्पष्ट, ठीक है, साफ और स्पष्ट क्या है, एम्बिशन है, महत्वाकांक्षा है, लेकिन अगर हमारे पास स्पष्ट महत्वाकांक्षा है then it is not difficult, फिर ये है नहीं मुश्किल, ठीक है। अब इसको बनाएंगे हम। उसने क्या बोला है कि यदि हमारे पास स्पष्ट महत्वाकांक्षा, लेकिन हमें स्पष्ट रूप से अगर हमें पता है कि हमें क्या बनना है, ठीक है, then it is not difficult, फिर ये मुश्किल नहीं है, ठीक है, then it is not difficult. अब देखिए, फ्रॉम माय चाइल्डहुड, बचपन से, मेरे बचपन से, फ्रॉम मीन्स से, ठीक है। I have the ambition to become a doctor, मेरा, मेरे पास है एक महत्वाकांक्षा, टू बिकम बनने की, अ डॉक्टर, ठीक है, डॉक्टर बनने की एक मेरी क्या है, महत्वाकांक्षा है। एंड सर्व, सेवा करना, द होल, पूरा, नेशन मीन्स राष्ट्र, राष्ट्र की सेवा करना और मानवता की, ठीक है। I have the ambition to become a doctor, कि मेरा जो है एक एम्बिशन है, महत्वाकांक्षा है, क्या बनने की, डॉक्टर बनने की, सेवा करने की, पूरे राष्ट्र की और मानवता की, ठीक है। As I have seen the white dress of the doctors, जैसे, जैसा कि मैं, आई मीन्स मैं, हैव सीन, हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगी है, क्या है ये, ये है प्रेजेंट परफेक्ट, जिसकी जो पहचान होती है चुका है, चुकी है, चुके हैं, या फिर आ है, ई है, ए है। जैसा कि मैं देख चुका हूँ, ठीक है, सीन मीन्स देखना, देख चुका हूँ। द वाइट ड्रेस, सफेद कपड़े, ऑफ द डॉक्टर्स, ठीक है, डॉक्टर्स के, डॉक्टर्स के मैं सफेद कपड़े देख चुका हूँ। At first I was fascinated, सबसे पहले मैं वॉज फैसिनेटेड, फैसिनेटेड क्या होता है, मोहित होना, ठीक है, मोहित। अब देखिए वॉज के साथ फैसिनेटेड थर्ड फॉर्म लगी है, तो क्या है ये, पैसिव है, मीन्स मैं मोहित हो गया था, ठीक है, क्या होगा, मैं मोहित हो गया था, ये सेंस आएगा। वॉज के साथ थर्ड फॉर्म लगी है ना, तो इस तरह से क्या आएगा, लाइन का जो अंत में जो सेंस बैठेगा वो है at first I was fascinated by the same, कि मैं उसके सेम मीन्स वही, वही मतलब, अ, जब मैंने as I have seen the white dress, जब जैसे ही मैंने, मैं जैसा कि मैं देख चुका हूँ सफ़ेद कपड़े उस डॉक्टर के, ठीक है, सबसे पहले मैं मोहित हो गया था उसी के लिए, बाय द सेम, ठीक है, उसी के लिए या फिर वही उसी चीज़ के लिए।
But I also have a love for their noble work too. But लेकिन आई ऑल्सो मैं भी हैव अ नोबल मतलब हैव क्या है, मुझे प्यार है, फॉर देयर उनके, नोबल, नोबल क्या होता है, महान काम से भी, ठीक है, काम के लिए भी, टू मीन्स भी, ये देखिए but I also have love लेकिन मुझे भी प्यार है उनके महान काम से भी, ठीक है। I wanted to provide free services to the people. I wanted मैं चाहता था, I wanted to, ठीक है, मैं चाहता था, टू प्रोवाइड मीन्स क्या होता है, उपलब्ध कराना, उपलब्ध कराना। फ्री मीन्स मुफ्त, सर्विस मीन्स सेवाएँ, ठीक है। मैं चाहता था उपलब्ध कराना मुफ्त सेवाएँ टू द पीपल लोगों को, लोगों को, हु जो, ठीक है, हु वर पुअर जो थे, क्या थे, गरीब, जो गरीब थे मैं उनको मुफ्त सेवाएँ उपलब्ध करवाना चाहता था। सेकेंडली, ठीक है, दूसरे रूप में, I have seen many of the patients dying because of not having money and facilities. I have seen, मैं देख चुका हूँ या फिर मैंने देख लिया है, ठीक है। मैनी बहुत, मैनी ऑफ द पेशेंट बहुत सारे, बहुत सारे मरीजों को, डाइंग मरते हुए, बिकॉज क्योंकि, ऑफ नॉट हैविंग मनी, ठीक है, पैसे ना होते हुए, पैसे ना होते हुए, एंड फैसिलिटीज, फैसिलिटीज क्या होता है, सुविधाएँ। अब इसको समझते हैं, ठीक है। सेकेंडली आई हैव सीन, मैं दूसरे रूप में देख चुका हूँ बहुत सारे ऐसे मरीजों को मरते हुए, क्योंकि, क्योंकि उनके पास जो है वो सुविधाएँ और पैसे ना होते हुए, मतलब वो मर रहे हैं, ठीक है। किसके कारण, क्योंकि उनके पास क्या कारण है, पैसे नहीं है और ना ही सुविधाएँ हैं, ठीक है। I wanted to work for them, मैं चाहता था, सेकेंड फॉर्म लगी है, ठीक है, मैं चाहता था टू वर्क काम करना, फॉर देम, फॉर मीन्स लिए, देम मीन्स उनके, ठीक है, मैं चाहता था उनके लिए काम करना। पीपल कंसीडर डॉक्टर एज, जो लोग हैं मानते हैं किसको, डॉक्टर को, एज किसकी तरह, गॉड, भगवान की आकृति के रूप में, ठीक है। Figures means doctor, figures means भगवान की आकृति की तरह, एज मीन्स की तरह, ठीक है, मानते हैं। एंड दिस फीलिंग, ये जो भावना है, यह भावना, फीलिंग गेव मी, मुझे दिया, इस भावना ने मुझे, मी मीन्स मुझे, गेव मीन्स दिया, मुझे दिया, इमेंस रिस्पेक्ट, इमेंस रिस्पेक्ट क्या होता है? अत्यधिक, अत्यधिक सम्मान। For this profession, for means लिए, दिस मीन्स यह है, प्रोफेशन क्या होता है? हम्म, पेशा, ठीक है। अब इसको समझेंगे। People consider doctor as God figure, जो लोग मानते हैं डॉक्टर को, ठीक है, किसकी तरह है? भगवान की आकृति के रूप में मानते हैं। और यह जो भावना है, इस भावना ने मुझे दिया अत्यधिक सम्मान, ठीक है, इस पेशे के लिए, मतलब इस पेशे के लिए मुझे अत्यधिक सम्मान दिया, क्योंकि लोग जो हैं डॉक्टर को भगवान मानते हैं। I never wanted to become a doctor full of greed, मैं कभी नहीं, वांटेड टू चाहता था, टू बिकम बनना, a doctor full of greed means लालच से भरा हुआ, ग्रीड होता है लालच, फुल ऑफ ग्रीड मीन्स लालच से भरा हुआ। मैं कभी नहीं बनना चाहता था डॉक्टर लालच से भरा हुआ, ठीक है। द सिनेरियो टुडे, सिनेरियो क्या होता है? लाइक जो आज की रूपरेखा है, ठीक है, टुडे आज की जो, हैज बीन चेंज्ड, ये देखिए ये क्या है, ये है प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है, ठीक है। Has been change means, change means बदल गई है, बदल गई है। A lot, many doctors, has been change a lot, बहुत बहुत बदल गई है। मेनी डॉक्टर्स हैव चेंज, बहुत सारे डॉक्टर्स हैव चेंज, बदल लिया है, बदल लिया है। अब देखिए डिफरेंस समझिए, हैव चेंज ये क्या है, ये प्रेजेंट परफेक्ट है, और ये क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है, ठीक है। इसमें हैव के साथ थर्ड फॉर्म दी गई है, सिंपल है ये, लेकिन इसमें बीच में क्या आ गया, बीन आ गया, और इसका जो सेंस बदल गई, जैसे हैज बीन चेंज मीन्स बदल गई है, हैव चेंज मीन्स बदल लिया है। कितना फर्क है, ठीक है। सेंस देखिए, मेन जो हमने इसकी देखनी है सेंस देखेंगे कि कहाँ पर हमने इसका यूज करना है, ठीक है। हैव चेंज देयर एम, अपना जो लक्ष्य है वो बदल लिया है, इसको दोबारा समझेंगे। From serving mankind to money making, from means से, सर्विंग मैनकाइंड मीन्स सेवा करना, किसकी, सेवा करना किसकी, मानवता की, ठीक है। से लेकर मैनकाइंड टू, मतलब टू इस पे है कि से लेकर, यहाँ से लेकर यहाँ हो गई है उनकी जो सोच है, मनी मेकिंग, पैसे बनाने की। अब इसको समझते हैं अच्छे से, ठीक है। The scenario today has been changed a lot, जो रूपरेखा है, आज की जो रूपरेखा है वो बहुत बदल गई है, ठीक है। ये देखिए इसका जो सेंस बैठेगा वो बहुत बदल गई है। बहुत सारे डॉक्टर्स ने बदल लिया है अपना लक्ष्य from serving mankind to money making, मतलब सेवा की, मानवता की सेवा करने से लेकर पैसे बनाने तक को अपने आप को बदल लिया है, ठीक है। ये सेंस बैठेगा। बट स्टिल, लेकिन फिर भी, लेकिन फिर भी या फिर अभी भी, there are doctors who can be, बहुत सारे डॉक्टर्स हैं, ठीक है, है डॉक्टर्स, बहुत सारे डॉक्टर्स हैं हु कैन बी, जो can be a role model for others, जो हो सकते हैं, हो सकते हैं। रोल मॉडल क्या होता है, प्रेरणा स्रोत, प्रेरणा स्रोत फॉर अदर्स, फॉर मीन्स लिए, अदर्स मीन्स दूसरों के लिए, ठीक है। But still there are doctors who can be, लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं जो हो सकते हैं प्रेरणा स्रोत दूसरों के लिए, क्योंकि सारे ऐसे नहीं होते, बहुत कम डॉक्टर होते हैं जो कि अच्छा काम करते हैं, लेकिन आजकल के टाइम में ऐसा है कि लोग इन्होंने पेशा बना लिया है पैसे कमाने का। फ्रॉम माय चाइल्डहुड, ठीक है, मेरे बचपन से, मेरे बचपन से आई ड्रीम्ड, मैंने सपना देखा, सपना देखा ऑफ बिकमिंग, बनने का, अ डॉक्टर एंड और माय एम्बिशन, मेरा जो महत्वाकांक्षा है, डिड नॉट चेंज, नहीं बदली, नहीं बदली। तो समझे, फ्रॉम माय चाइल्डहुड, ठीक है, मेरे बचपन से मैंने अपना, मैंने सपना देखा है डॉक्टर बनने का और मेरा ये जो महत्वाकांक्षा है ये नहीं बदली, डिड नॉट चेंज। ये क्या है, ये प्रेजेंट, ये पास्ट इंडेफिनिट का नेगेटिव है, जिसमें हम डिड के साथ नॉट लगाते हैं और फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है, ठीक है। इट रिमेन्ड, अगेन ये क्या है, पास्ट है, ये रिमेन मीन्स रहा, इट रिमेन द सेम, ये वही रहा, मतलब मेरा जो महत्वाकांक्षा है, मेरा जो सपना है ये बनने का, डॉक्टर बनने का, मेरी जो महत्वाकांक्षा है ये नहीं बदली है, ये वही रही है, ठीक है। तो ये था paragraph.
महत्वाकांक्षा के ऊपर। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर हिंदी लिखने में कोई भी गलती हो उसके लिए I am very sorry, क्योंकि इसमें क्या होता है कि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है तो बच्चे बोर हो जाते हैं, तो मुझे फटाफट फटाफट लिखना पड़ता है। तो अगर कोई गलती हो तो उसके लिए I am very sorry. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like like share subscribe करना मत भूलिएगा। God bless you.